हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Pariksha Guide पर। अगर दोस्तों आप लाइब्रेरियन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। Librarian MCQ previous year part 4, आज हमारी वीडियो का पार्ट 4 है। आप हमारी वीडियो से राजस्थान, पंजाब, बिहार लाइब्रेरियन की तैयारी कर सकते हैं, साथ में KVS, NVS, DSSB, UGC NET इनकी तैयारी भी कर सकते हैं। इन सभी परीक्षाओं में आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग अपनी वीडियो में करवाते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों आपकी स्क्रीन पर पहला प्रश्न है, भारत में कौन से वर्ष में हंटर आयोग का गठन किया गया था? ये प्रश्न हर परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1882 में। 1882 में हंटर आयोग का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, योजना समिति द्वारा गठित पुस्तकालयों का कार्यकारी समूह के अध्यक्ष का नाम क्या था? K P Sinha, V K R V Rao, D S Kothari या सी डी देशमुख। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, के पी सिन्हा। अगला प्रश्न है आपके सामने, भारत सरकार द्वारा पुस्तकालयों के लिए नियुक्त परामर्श समिति को जाना जाता है। रंगनाथन समिति, एकबोटे समिति, सिन्हा समिति या फिजी समिति। तो इसका राइट आंसर होगा सिन्हा समिति। अगला प्रश्न है आपके सामने, सन 1967 ईस्वी में वाडिया समिति का गठन क्यों किया गया था? विश्वविद्यालय शिक्षा हेतु, पुस्तकालय सेवाओं में नवीन तकनीकी हेतु, या फिर विश्वविद्यालय पुस्तकालयों हेतु, या फिर पुस्तकालय प्रशिक्षण की नवीन तकनीकी हेतु। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पुस्तकालय प्रशिक्षण की नवीन तकनीकी हेतु। अगला प्रश्न है, के पी सिन्हा समिति की सिफारिशें डैश पुस्तकालयों से संबंधित है। मतलब कि जो के पी सिन्हा समिति बनाई गई थी उसने किन पुस्तकालयों के लिए सिफारिशें की थी? विशेष पुस्तकालय जिसे स्पेशल लाइब्रेरी कहते हैं, अकादमिक पुस्तकालय जिसे एकेडमिक लाइब्रेरी कहते हैं, या सार्वजनिक पुस्तकालय या फिर सरकारी पुस्तकालय। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, सार्वजनिक पुस्तकालय के लिए। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, चट्टोपाध्याय समिति की नियुक्ति डैश द्वारा की गई थी। राजा राममोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन, संस्कृति विभाग भारत सरकार, भारतीय पुस्तकालय संघ या फिर राष्ट्रीय पुस्तकालय संघ। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, संस्कृति विभाग भारत सरकार द्वारा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस आयोग ने विश्वविद्यालय के कुल बजट का 6.5% अपने पुस्तकालय के लिए नियत करने की सिफारिशें की है? आपके सामने चार ऑप्शन है, कोठारी शिक्षा आयोग, राधा कृष्ण आयोग या रंगनाथन समिति या फिर सिन्हा समिति। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा राधा कृष्णन शिक्षा आयोग ने कहा था।
अगला प्रश्न है आपके सामने, 1971 में दामोदरन समिति की नियुक्ति डैश कार्य की समीक्षा हेतु की गई थी। 1971 में जो दामोदरन समिति की नियुक्ति की गई थी किसकी समीक्षा के लिए की गई थी? ऑप्शन है आपके सामने, पहला पॉलिटेक्निक पुस्तकालय के लिए, कृषि पुस्तकालय के लिए, राष्ट्रीय पुस्तकालय के लिए, चिकित्सा कॉलेज पुस्तकालय के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पॉलिटेक्निक पुस्तकालय के लिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, पुस्तकालय विकास हेतु कॉलेज के कुल बजट का 10% व्यय करने के लिए किस आयोग ने सिफारिश की? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कोठारी समिति ने। ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय ज्ञान कमीशन की संतुति नहीं है? यूजीसी 2012 में पूछा गया है। ऑप्शन ए है ग्रंथालयों की राष्ट्रीय परिगणना को तैयार करना, ऑप्शन बी है ग्रंथालय प्रबंधन में अधिकाधिक सामुदायिक सहभागिता को प्रोत्साहित करना, राजा राम मोहन राय पुस्तकालय न्यास राष्ट्रीय समन्वयक एजेंसी के रूप में कार्य करे, प्राइवेट संग्रहों का दान एवं अनुरक्षण सुविधा परक करना। ऑप्शन सी राजा राम मोहन राय पुस्तकालय न्यास राष्ट्रीय समन्वयक एजेंसी के रूप में कार्य करे। अगला प्रश्न है, पेरी समिति का गठन किसको सलाह देने के लिए हुआ था? स्कूल पुस्तकालय के लिए, सार्वजनिक पुस्तकालय के लिए, विशेष पुस्तकालय के लिए या विश्वविद्यालय पुस्तकालय के लिए? तो इसका गठन हुआ था विश्वविद्यालय पुस्तकालय के लिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, किस समिति ने यह अनुशंसा की कि इंपीरियल पुस्तकालय को कॉपीराइट पुस्तकालय के रूप में निर्दिष्ट किया जा सकता है? इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, फेजी कमीशन, जिसका गठन उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित समितियों को उनके प्रारंभ होने के वर्ष के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। मतलब कि कौन सी समिति सबसे पहले बनी थी, उसके बाद कौन सी समिति बनी थी। तो मैं आपको बताते चलता हूँ, नीचे ऑप्शन भी दिए हुए हैं। तो जो पहला है पुस्तकालय समिति, इसका गठन उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। और उसके बाद है विश्वविद्यालय पुस्तकालयों के लिए राष्ट्रीय नेटवर्क सिस्टम पर समिति, इसका गठन 1988 में हुआ था। किसमें? 1988 में। उसके बाद जो तीसरी है ग्रंथालय विज्ञान पर पुनरीक्षा समिति, इसका गठन हुआ था 1961 में, ठीक है, 1961 में हुआ। और जो चौथे नंबर पर है पुस्तकालय और सूचना सेवा पर पाठ्यक्रम विकास समिति, इसका गठन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। तो मतलब कि सबसे पहले जो समिति आई थी वो उन्नीस सौ सत्तावन वाली आई थी, उसके बाद 1961 वाली आई थी, और उसके बाद 1988 वाली आई थी और उन्नीस सौ तिरानवे वाली आई थी। मतलब कि जो आपका ऑप्शन होगा वो होगा आपका ऑप्शन होगा वन थ्री टू फोर, ये ऑप्शन होगा, ये बिल्कुल सही होगा। तो आप देख सकते हो कहाँ पे है अपना, ये देखो चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है, वन थ्री टू फोर, ठीक है। तो आप लोग नोट भी कर लेना अगर करना चाहो। जो फर्स्ट ऑप्शन है ए, उसकी, उसका गठन हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में, सेकंड वाले का हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी में, थर्ड वाले का हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में और फोर्थ वाले का हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सूचना विज्ञान में हाफ लाइफ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है अप्रचलन की दर यानी कि रेट ऑफ ऑब्सोलेसेंस, दूसरा है विकास की दर रेट ऑफ ग्रोथ, तीसरा है बिखरने का परिणाम डिग्री ऑफ स्कैटर, चौथा है सूचना विस्फोट यानी कि इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन, ठीक है। तो आप बता सकते हो कि इसका सही आंसर क्या है? तो सही है इसका ए, अप्रचलन की दर। चौदह नंबर का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब है लास्ट प्रश्न। लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से ज्ञान संबंधी संस्थाओं और उनकी अवसंरचना में सुधार के लिए ब्लू प्रिंट तैयार करने के लिए सैम पित्रोदा के अध्यक्षता में जून 2005 में गठित राष्ट्रीय ज्ञान आयोग एनकेसी के कार्य क्षेत्र कौन से हैं? शिक्षा प्रणाली में उत्कृष्टता का निर्माण और ज्ञान के क्षेत्र में भारत के प्रतिस्पर्धी लाभ में वृद्धि करना। बी ऑप्शन है प्रत्येक राज्य के राजधानी में एक कॉलेज पुल की स्थापना करना और ज्ञान अर्जन में विद्यालय जाने वाले बच्चों द्वारा बीच में पढ़ाई छोड़ने की दर को नियंत्रित करना। सी है एस एंड टी प्रयोगशाला में ज्ञान के सर्जन को प्रोत्साहन देना और आईपीआर क्रियाकलापों में कार्यरत संस्थाओं के प्रबंधन में सुधार लाना। और डी ऑप्शन है कृषि और उद्योग में ज्ञान के अनुप्रयोग को बढ़ावा देना और सरकार को प्रभावित, पारदर्शी और जवाबदेही बनाने के लिए ज्ञान क्षमताओं का उपयोग करना। आपको कोट दिए हुए हैं, कौन सा सही है ये बताना है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है ये बिल्कुल सही है, ठीक है, मतलब कि ए, सी और डी सही है, ठीक है। इसमें से जो ये बी वाला है ये गलत है, बाकी सब सही है, ठीक है। तो ये थे आज के पंद्रह प्रश्न जो हमने पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको ये पीडीएफ लेनी है तो आप हमारे Telegram channel Pariksha guide LIS को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर डेली क्विज करवाई जाती है जिन्हें कर कर आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हो। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।